यूपी विधानसभा का आज दूसरा दिन, विपक्ष के हंगामे के साथ विधानसभा सत्र शुरू। आज होगा बजट पेश, सुरक्षा के कड़े इंतजाम। समाजवादी पार्टी के भदोही से विधायक जाहिद बेग हमेशा की तरह साइकिल से पहुंचे विधानसभा। साइकिल से काले कपड़े पहनकर पहुंचे सपा विधायक। सपा विधायक सत्र में जाहिद बेग अनोखे अंदाज में पहुंचते हैं। सरकार की नीतियों का अनोखे तरीके से करते हैं विरोध। कपड़ों पर सरकार विरोधी नारे लिखकर जताते हैं विरोध। सरकार को किसानों, बेरोजगारों के मुद्दे पर घेरने की कोशिश करते हैं। सरकार पर बोलते हैं, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान पर चुप्पी साध जाते हैं। जाहिद बेग ने कहा, स्वामी प्रसाद मौर्य के बयान के बारे में नहीं है कोई जानकारी।